हलो गुड मॉर्णिंग फ्रेंड्स वेलकम बैक आवर ओफिस्यल यूट्यूब चैनल यूथ कंपडिशन टाइम साथ यो आप सभी लोग का हारदिक स्वागत है साथ यो एक ओफिस्यल अपडेट और एक ओफिस्यल नोटीस के साथ आपके सामने आ रहा है जो कि आपको हमारे बैक ग्राउंड में दिख रहा है साथ यो इसी ओफिस्यल नोटीस के बारे में आज हम आपसे चर्चा करने वाले हैं यह जो ओफिस्यल नोटीस आपके लिए मैं ले करके आया हूं यह कहां से लेकर करके आया हूं और किस जॉब वेकैंस के लिए यह ओपरचुनुटी मैं की सामने ले करके आया हूं साही यह जो भी ऑफीसियल नोटीस मैं ले करके आता हूं सब अथा। इक चीज को मैं डिसकुस करता हूं और सभी इसका ऑनलान रेडिस्टेशन कबसे सटाथ होगा साथी साथ इसके लास्ट डिट क्या होगा अगर इसमें को ने सकता होती है तो क्या qualification आपको चाहिए whatever जो भी इसका detail analysis हो सकता है सभी के सभी detail analysis को मैं करना चाहता हूं और मैं एक एक fact and circumstances को आपको बताना चाहता हूं कि जिससे जब add the time आप form को अपने fill करने जाते हैं तो उस time आपको किसी भी प्रकार की कोई समस्या का सामना न करना पड़ा तो साथियों यहां पर देखिए वह बीना देर किया इस session को start करता हूं और इसमें जो भी जरूरत की चीजें होंगी उन सभी जरूरत की जो को एक एक करके मैं आपके सामने रखता चल रहा हूं तो साथियों सबसे पहले आप देखिए यह कहां से आया है यह जो जानकारी होना चाहिए कि यह जो advertisement आ रहा है यह कहां से रहा है तो साथियों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि यह पब्लिक enterprises company है और इसी पब्लिक enterprises company से क्या आ रहा है आपके पास एक जॉब opportunity आ रही है और यह कौन सा है uranium corporation of india limited की बात करते हैं गॉवर्मेंट of india enterprises भारत सरकार का यह क्या है एक उपक्रम है और इसी के अंतरगत आप से क्या मांगा जा रहा है एक आप से job opportunity यहां पर create की गई है और आप से application form यहां पर भरने के लिए कहा जा रहा है देखें साथियों यह जो है इनका official website है यह क्या है यह official website कभी भी कोई आप form को फिल करते हैं तो आपको जाना होता है आपको official website पर जाना होते और उसी official website पर जाकर आपको कइस को करना होता है आप करना होता है अगर हम बात करते हैं यह क्या है यहां पर जॉब ऑपर्चुनेटी क्रियेट किया गया है तो आप देखिए एडवर्टाइजमेंट नमबर की अगर हम बात करते हैं तो 04-2023 का है मिन्स की यह क्या है यह अपडेटेटेट इंफॉर्मेशन को आपके सामने क्या बात कर रहा है आपने पहले ही देख लिया यह जो भी डीटेल इंफॉर्मेशन आया है यह यूरेनियम कार्पोरेशन से आया है कर रहा है यूरेनियम कार्पोरेशन आफ इंडिया लिमिटेट वाज इंकॉर्पोरेटेड ऑन 4 अफ एक्टूबर 1967 इसको बनाया गया था कब 1967 में बनाया गया था साथी साथ कर रहा है इसके बारे में आपको पता चल गया कि यह क्या कंपनी है किस प्रकार का जॉब अपॉर्जिनिटी आपको प्रवाइट कर रहा है अब इसमें आगे एक के लिए इंपॉर्टेंट होगा जो भी इंपॉर्टेंट चीज होगा उनसा भी इंपॉर्टेंट चीज को हम यहां पर कबर करते हुए चलेंगे तो सबसे पहले आप देख लीजे कर रहा है लास्ट डेट पर सब्मीशन आप एप्लिकेशन अठारा आठ दोहजर तेईस मि आप लोग क्या करते हैं लास्ट डेट पर जा करके कहेंगे कि हमारा फॉर्म फिल करना और लास्ट डेट पर आट लास्ट मूवमेंट वे आपका फॉर्म फिल नहीं हो पाता है इसलिए सबसे पहले इन्होंने सबसे पहले लास्ट डेट यहां पर बताया है आगे देखिए अगर हम सीरियल नमबर की बात करते हैं और इक्सपेरियंस और इसमें क्या-क्या मांग रहा है हर एक डीटेल इंफर्मेशन को मैं आपके सामने रखता हुआ चल रहा हूं अगर हम बात करते हैं तो जनरल मैनेजर पोस्ट के लिए आया है सबसे तो पहले आप देख लिए कि किस किस पोस्ट के लिए जॉब ऑपोर्चुनुटी क्रियेट किया गया है साथी साथ डिप्टी जनरल मैनेजर के लिए कर किया गया है ठिक आगे कर रहा है अडिशनल मैनेजर के लिए किया गया है और भी नीचे है सभी पोस्ट के बारे में अभी हम आपको बाइदा टाइमिंग धीरे-धीरे एक-एक चीजों को बताते हुए चल रहा है अब यहाँ पर थोड़ा सा एक-एक चीजों को उन्रिजर्व के लिए एक पोस्ट है और कि कि बात करते तो 50 मांग रहा है अगर जाशाइस लगर्डियस गयों घ्लिशन पर नंतरगत करे ए और यह तो सबस्टर है है जनरल मैनेजर इसलिए इसका एज भी क्या मांग रहा इसका एज भी लिमिट ज्यादा मांगरा कर डिज्टिप्लीन इंक्लूडिंग इंचिनरीर इंजीनरी टू यह फूल टाइम पीज़ डिग्री होना चीए डिप्लोमा रीको गराइब यूनिवस्टी से क्या होना चाहि और शबसे बड़ी चीज है इसने मांग रहा है और इसमें बीस साल का क्या मांग रहा है करे अगे हम बात करते हैं नेक्ट वाले पोस्ट में क्या कर रहा है दोस्टो बात करते हैं तो यह कहां से आया मैंज़र के पोस्ट के लिए यह ज़ो पॉचनूटी की जा रही है यह किसके में अगरust mira क्लिवाइब करते हैं तो करें डिग्री किसम fascination यह तो इन्जीनीरिंग्साइए तो इंजिनीरिंग फिल्ड में आपके पास ढक्लिवेयर होना चाहिए साथिसाथ पॉस्ट क्या हुं? इस सकेंड नंबर साथ करते हैं इस इसमें additional manager की बात कर रहा है तो साथियों इसमें आप देख सकते हैं कि total number of post की अगर हम बात करते हैं तो पांच पोस्ट यहां पर आपको share किया जा रहा है अगर हम लेक्स की बात करते हैं यह की बात करते हैं तो 30 30 year 35 year 30 year और तीस इन यहां पे आपको यहां पे एज-criteria भी देंगर के रखा हुआ है आगे देखें इसमें क्या डीमांद कर रहा किस टाइप के क्वालिफिकेशंस की दिमांड कर रहा है साथ झाथ हब आप लोगोंने एज देख लिया आप लोगोंने क्वालिफिकेशन देख लिया करेक्वालिफिकेशन में डिगरी In any discipline इंकूलूड़िंग ऍजिनेरिंग एंड टू ये और फुल टाइम पीजी डिग्री यहां पर होना चाहिए डिपलोमा होना चाहिए कहां से रिकोगनाइज स्टेश्टूटरी बॉडी से होना चाहिए यह नहीं कि फर्जी कहीं से कर लिए अगर experience की बात मांते हैं तो कर रहा कि minimum जो होना चाहिए 95 2002 से मिंस की दो सिर्फ 952 लिखा है 2002 भी ने लिखा है 952 लिखा है मिंस की दो इयर का आप से क्या मांग रहा है दो यहां पर आप से experience मांग रहा यहीं इनके experience qualification के अंतरगत डिमांड किया जा रहा है क्या दो साल का आपके पास minimum इसमें experience होना करता है तो अगर आप करते हैं इसमर करते हैं तो फर्थ नमंत में तो यह assistant आशिस्टेंट मैनेजर की बात कर रहा है और इनके अगर पे ग्रेट की बात करते हैं तो 40,000 से ले करके एक लाग चाली सजार रुपया तक का इनका पे ग्रेड यहां पे प्रवाइड किया गा इसमें एक पोस्ट दिया है अगर हम एज की बात करते हैं तो 30 फिर पोस्ट और यह से अगला है और यह आगर रहत करते हैं कि इसमें पोस्ट के हैं तो FIN नंबर वाले में कह रहा है यह किस चिस की बात कर रहे है साथ यह कह रहा है डिप्टी मैनेजर की बात कर रहा है सिक्योरिटी असिस्टेंट मैनेजर सिक्योरिटी की बात कर रहा है इसमें नमबरा पोस्ट की बात करते हैं तो तीन पोस्ट यहां पे आपके लिए रखा गया अगर हम बात करते हैं एज लिमिट की तो 50 एर की मांग कर रहा है अगर एज तरविस्ट को आपने प्रिबेसली किया है आपके पास experience होना चाहिए और इंडिरेक्टली वे में कहा जा तो experience की डिमांड ने आप की जा रही है तो डिषिए यहांपर चीप की बात की जा रही है रही है यहां पर इंडिनल सुप्रेंडदेंड शीफिल की बात कर रही है अगर हम बात करते हैं कि ST के लिए एक पोष्ट यहां पर जारी कियागा और age limit के हम बात करते हैं तो 45 भी है, 40 भी है, 35 भी है और 30 भी है, जो जिस category से belong कर रहा है, उसी के accordance में यहां पर age relaxation की बात भी की जारी, किसी में 30 मांग रहा है, किसी में 35 मांग रहा है, किसी में 40 मांग और as well as 45 तक आपको यहां पर मांग रहा है अगर हम क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो करें डिग्री इन सिविल इंजिनियर और इक्वावैलेंट क्या होना चाहिए डिग्री होना चाहिए सिविल इंजिनिरिंग में और उसके समकच कोई डिग्री आपके पात होनी की योव tu seven iferй में देखिए क्या कर रहा हा यहां पर किस необход के ली निकाला गया तो यहां पर Gou m which चैनल कर तो नों का एज लिमीट की बात करते हैं तो कि डिग्री इन सिविल इंजिनीर में यह सभी इंजिनिरिंञ शेक्टर के जोब यहां पे provide किया रहा है यू-स-ई-स की मांग कर रहा है तो पास से ले कर लेकर दो साल का आपके पास क्या होना चाहिए एक experience भी होना चाहिए किसमें होना चाहिए जैसे कि building में होना चाहिए structure में होना कर सकते हैं फिक अपार कर सकते हैं उनके लिए एक अच्छी आप आई आई और इसी अच्छी आपis के ौट सी कर रहे हैं in completely परवाले पूस्ट में तो करें जेनरल मैनेजर एक्काउंटेर्ट की बात करता है जंड डिप्टी जनरल मैनेजर्स की बात करता है अगर आमdis ख़तें यहां पर जारी किया गया है나おकलर पच्छास से ले あり пользов podcasts कि बात करतें कॉल्यूफिकेंट होने चाहिए यहां पर साहब že Анд Secondly चाहिए और एक्सप्रियंस की चाहिए इनके पास ऐइनके पास और शायist और बिना नेक्स्ट में यहां पर देखिए क्या क्या आ रहा है यहां पर नाइथ नंबर के अगर हम कॉलम को देखते हैं तो यहां पर मैनेजर एकाउंट्स के आ रहा है एडिशनल मैनेजर एकाउंट्स आ रहा है डिप्टी मैनेजर एकाउंट्स आ रहा है अगर हम बात करते हैं टोट तो डेफिनेटली आप इस फ़र्म को अप्लाई कर देखते हैं तो डिप्टी मैनेजर की बाता असिस्टेंट मैनेजर की बाता यहां पे वन पोस्ट जारी किया गया एज की हम बात करते तो 30 साल रखा गया है अगर क्वालिफिकेशन डिगरी की बात करते हैं तो कंप्यूटर इंजिनेरिंग होना चाहिए साइन्स में और यूनिवर्स्टी रिकोगनाइज इंस्ट्यूट से आपके पास होना चाहिए अगर हम एक्सवेरियंस की कॉल आउट करते हैं तो पात साल से ले करके दो यहर का आपके रही है और अगर हम मिनिममम क्वालीफिकेशन की बात करते हैं तो पास से ले करके दो वो साल तक आपके पास minimum qualification होना चाहिए तेरे नमबर की पोस्ट की बात करते हैं additional superintendent की बात करती है डिप्रिस superintendent की बात करती है एक पोस्ट जारी किया गया है EWS सेक्टर के लिए economic सेक्टर के लिए एज की अगर हम डिमांड करते हैं तो 30 से ले कर गया 35 साल के यहां पर एक्सपेरियंस होना चाहिए फिर हमारे क्योंकि यहीं सेशन में इतना ही था जितना था सभी चीजों को हम डिटेल में एनालिसेस करते हुए चल रहा है अब देखिए यहां पर अभी मैं आपके सामने यह भी रखूंगा कि इसका online registration कब से स्टार्ट है अभी लास्ट देट तो आप लोगों ने देख लिया कि 18 तारिक रखा गया है अब देखिए चौदा नमबर रहा है एडिशनल सुप्रेटेंडेंडेंडेंट के लिए आया है इसमें टोटाल नमबर आप सीट पांच है अगर हम एज की बात करते हैं तो 35 से ल होना चाहिए अगर इस टाइप का क्वालिफिकेशन है तो आप डेफिनेटल इस फार्म को अपलाई करेंगे और फिफ्ट नमबर के हम बात करते हैं अडिशनल सुप्रेटेंडेंडेंडेंट सर्वायर की बात करते हैं दो सीट के लिए यहां पे निकाला गया जॉब ऑपर चीजेघ अब करते हैं सभी चीजों को आपको यहां पर अगर हम बात करते हैं तो साथ होगा तो 15-7-2013 से इनका क्या हो गया है इनका application इस्टार्ट हो गया और 18-8-2023 इनका क्या रखा गया है इनका last date रखा गया है इन दोनों fact and circumstances को आपका जानाना जरूरी होता है क्योंकि यहां से बार-बार आपके examination में यह आपके लिए important होता है अगर आप कहेंगे कि और female के साथ साथ आप क्या है PWD candidate है SC candidate है तो आपसे कुछ नहीं रखा गया है यहाँ पे इनसे 500 रुपय चार्ज रखा गया है और female candidate से और female candidate से साथी साथ SC से और ST से यहाँ पे क्या रखा गया है निल रखा गया है तो in totality कहा जाए तो whole soul पूरा जो detail होना चाहिए information जो होना सेक्षन open होता है आप क्या करेंगे आप comment section में comment डाल देंगे as usual उसका जो हो सकता है जिस प्रकार से भी reply उसका किया जा सकता है उसका reply आपका किया जाएगा अगर आपका positively comment आता है कोई topics पे अगर आपको दिक्कत आती है कोई चीज समझने में तो उसका आपको क्या किया जा यूथ competition time के द्वारा किया जाएगा और साथियो आप लोग जादे से जादे इस वीडियो को share करिएगा कि काफी लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके बस यही आसा करता है YCT परिवार आप लोगों से क्योंकि आप लोगों से यही बस उमीद रगा के रखा है कि आप एक दिन हम लोगी बुलंदियों को जरूर टच करें फिर मिलेंगे एक नेक्ट वीडियो में नेक्ट अपडेट के साथ तब तक के लिए धन्यवाद